Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel Lokesh sir unlimited study zone पे। तो मित्रों, क्लास एलेवेंथ का त्रैमासिक परीक्षा मध्य माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल, जिसके लिए काफ़ी बच्चों ने मुझे कहा कि सर इसका सॉल्यूशंस बना करके दीजिए, तो आइए आज आपके साथ मैं करूंगा सॉल्यूशंस क्लास एलेवेंथ की त्रैमासिक परीक्षाओं के प्रश्न पत्र का। तो ये है माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल का प्रश्न पत्र, जिसमें सबसे पहले हम करते हैं वैकल्पिक प्रश्न। तो देखिए, वैकल्पिक प्रश्न में ए सेट हमारे पास है वन टू थ्री फोर और बी है थ्री फोर फाइव सिक्स और ए इंटरसेक्शन बी यानी कि ए और सर्वनिष्ठ बी का मान यहाँ पर पूछा गया है। इंटरसेक्शन बी का तो कॉमन एलिमेंट लिए जाते हैं, यहाँ पे भी थ्री फोर है, यहाँ पे भी थ्री फोर है, तो इसका करेक्ट आंसर है obviously three comma four. One marks सभी को मिले होंगे, आसान क्वेश्चन है। F x equal to x को आइडेंटिटी फंक्शन बोलते हैं और हिंदी में इसे कहते हैं तत्समक फलन, जिसमें आउटपुट इनपुट होता है, जो इनपुट है वही आउटपुट होता है, इसे हम तत्समक फलन कहते हैं। ये भी बहुत सरल सवाल। अगला क्वेश्चन है a plus one equal to three और b minus two equal to one. तो ये <clears throat> तुलना करना था, इसमें कुछ भी नहीं था। तो ए प्लस वन की वैल्यू थ्री के इक्वल है, तो a equals to three minus one means a का मान दो के इक्वल हो जाएगा। एंड यदि हम बात करते हैं b minus two equal to one है, तो b equals to one plus two, it means b equals to three हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर हुआ टू कॉमा थ्री, तो करेक्ट आंसर ए इसका आपको दिलाएगा एक मार्क्स। कॉस एक्स की परिसर क्या होती है? परिसर को हिंदी में इंग्लिश में रेंज कहते हैं। ओके, परिसर को इंग्लिश में रेंज कहते हैं, इसे परास भी बोला करते हैं। तो रेंज जो होती है कॉस एक्स की क्लोज इंटरवल में होती है माइनस वन कॉमा वन। काफ़ी बच्चों ने ओपन इंटरवल लगा दिया है जो कि गलत है, सही आंसर है इसका B option minus one comma one. अगला सवाल देखते हैं, i to the power minus eight iota की पावर माइनस एट, बेहद सरल सवाल, इसे लिख सकते हैं वन अपॉन आयोटा की power eight that is equals to one one upon iota की पावर फोर का होल स्क्वायर, जो कि होता है वन अपॉन वन, यानी कि वैल्यू होगी वन। चलिए अगला सवाल देखिए, four x plus i three x minus y, तुलना से संबंधित सवाल है। यहाँ मैंने सॉल्व भी कर दिया। सबसे पहले x की वैल्यू निकालने के लिए इसका वास्तविक भाग फोर एक्स है और इसका वास्तविक भाग थ्री है, तो four x equal to three, तो x equal to three by four हो गया पहली चीज। And three x minus y equal to minus six हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए three x minus y equal to हो गया माइनस का सिक्स, माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाएगा y minus three x equal to plus का सिक्स। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे y की वैल्यू हो जाएगी सिक्स और प्लस का थ्री एक्स, ठीक है। तो y is equal to six plus three और x की वैल्यू जो निकाल चुके हैं आप तीन बटे चार, so three by four, so three plus three by four ये हो जाएगा सिक्स प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन बाई फोर, ओके। और ये नौ चार गुणे छः चौबीस प्लस नौ अपॉन में चार आएगा, और चौबीस और नौ होता है तैंतीस बटे चार, तो इसका करेक्ट आंसर है तीन बटे चार और तैंतीस बटे चार।
तो इसका करेक्ट आंसर ए है। अगला क्वेश्चन है A union phi A union phi जो होता है ए होता है। ओके अगला ए और बी में से अपरिमित समुच्चय है तो ए क्रॉस बी क्या होगा? भाई अगर एक भी अपरिमित है तो ए क्रॉस बी क्या होगा? अपरिमित ही होगा, क्योंकि अपरिमित के साथ आपके पेयर कितने बनेंगे? अनंत बनेंगे। अपरिमित मतलब असीमित कह लीजिए तो आपके अनंत पेयर बनेंगे, इसलिए आंसर होगा अपरिमित। चलिए, अगला सवाल देखते हैं, cos alpha equal to one by two है तो कॉस टू अल्फ़ा। देखिए कॉस टू अल्फ़ा का फॉर्मूला होता है two cos square alpha minus का वन, तो यहाँ पे टू हो जाएगा और कॉस अल्फ़ा कितना है? वन बाई टू, तो कॉस स्क्वायर अल्फ़ा हो जाएगा वन अपॉन फोर, ये कट गया दो से दो बार, ओके, और माइनस का वन, तो कुल मिला के कितना बचेगा अपने पास? वो एक बटे दो माइनस एक, जो कि सॉल्व करने पर आएगा माइनस का एक बटे दो। तो करेक्ट आंसर इसका है क्या? इसका आंसर है माइनस एक बटे दो, यहाँ पर आएगा माइनस एक बटे दो। चलिए, सम्मिश्र संख्या माइनस थ्री प्लस आई का संयुग्मी क्या होगा? तो सम्मिश्र संख्या माइनस थ्री प्लस आई का संयुग्मी माइनस का थ्री माइनस आई होगा। ओके, अगला, x का, x के उन मानों को जो दिए गए असमिका को एक सत्य कथन बनाते हैं, उनको उस असमिकाओं का क्या कहते हैं? उनको उन मानों को कहते हैं हल। असमिकाओं का हल कहा जाता है। वे जो मान आते हैं ये असमिकाओं के क्या हुआ करते हैं? हल हुआ करते हैं। A x plus B y less than C, देखिए ये प्योर इनइक्वालिटी है, ओके, इम्प्योर नहीं है, तो इसे मैं निश्चित असमिका कहूंगा क्योंकि ये एक प्योर टाइप की इनइक्वालिटी है। ओके, एक समुच्चय जिसमें कोई भी अवयव नहीं है, भाई इससे सरल सवाल तो कुछ हो नहीं सकता, यह है रिक्त, रिक्त समुच्चय कहलाता है, एम्प्टी सेट, रिक्त समुच्चय कहते हैं। चलिए सही जोड़ी मिलान कीजिए, बेहद सरल आए थे सही जोड़ी के मिलान। तो ए यूनियन बी डैश क्या बनता है? ए इंटरसेक्शन बी का जो होल डैश होता है, जिसको दिमाइवर सॉरी डिमॉर्गन थ्योरम बोलते हैं, डिमॉर्गन प्रमेय। तो डिमॉर्गन प्रमेय से ए इंटरसेक्शन बी का bar equal to A bar union B bar, तो पहले का आंसर है सी। ये देखिए मैंने लिखा भी है, फर्स्ट का ऑप्शन है सी। सेकंड वाला जो है भाई कहाँ पे जाएगा? सेकंड वाला जाएगा इस तरीके से, ये भी डिमाइवर डिमोवियर हो, डिमॉर्गन थ्योरम है, बार बार डिमोवियर आ आ जाती है, तो सेकंड का हो गया डी। थर्ड वाला ऑप्शन क्या है? ए क्रॉस फाइव, भाई थर्ड का ऑप्शन है ए क्रॉस फाइव, फाइव के साथ कुछ भी करोगे फाइव ही आ जाएगा, तो इसका थर्ड वाले का ऑप्शन है बी। ओके, फोर्थ ऑप्शन देखिए, 45 डिग्री को हम पाई बाई फोर बोलते हैं, पाई बाई फोर रेडियन है, तो वहां पे पाई बाई फोर रेडियन आ जाएगा। फोर्थ का जो ऑप्शन है आंसर आएगा ए। ओके, फिफ्थ की बात करते हैं, साइन माइनस थीटा, तो sine minus theta is equal to minus sine theta हो जाएगा, तो फिफ्थ का आंसर एफ हो जाएगा। And sixth answer cosec 90 minus theta that is equal to minus sec theta, तो सिक्स्थ का आंसर हो जाएगा ई। ओके, तो ये देखिए सारे के सारे हमारे पास हो चुके हैं, मैंने छः के छः आपको सही जोड़ी मिलान करा दिए हैं। अगला क्वेश्चन, यदि समुच्चय एस में पांच अवयव हों तो एस के समुच्चय के कितने उपसमुच्चय होंगे? देखिए उपसमुच्चयों की संख्या बताई थी कि टू की पावर एन होते हैं, तो यहाँ पर आएगा दो की पावर पाँच, यानी कि बत्तीस उपसमुच्चय टोटल बनेंगे। ओके, उपसमुच्चयों की संख्या कितनी होती है? टू की पावर एन। चलिए अगला देखिए, अगर कोई फलन एक्स क्यूब माइनस वन द्वारा परिभाषित है तो एफ माइनस दो का मान क्या होगा? तो एफ माइनस दो मतलब माइनस दो का क्यूब माइनस का वन। चलिए इसको मैं यहाँ पर सॉल्व कर देता हूँ। माइनस टू का क्यूब और माइनस का वन, तो माइनस टू का क्यूब कितना आएगा? माइनस एट और माइनस वन, आंसर कितना आएगा? माइनस का नाइन। तो इसका करेक्ट आंसर है कितना? माइनस नाइन। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं? बच्चों वाला क्वेश्चन आ गया, एक मिनट में सिक्सटी सेकंड हुआ करते हैं। अगला क्वेश्चन है वन अपॉन आई की पावर फाइव को ए प्लस आयोटा बी के फॉर्म में लिखिए। तो one plus one upon iota की पावर फाइव, इसे हम लिख सकते हैं वन अपॉन आयोटा की पावर फाइव का मतलब होता है आयोटा। अब इसका परिमेयीकरण करने के लिए ऊपर भी आयोटा नीचे भी आयोटा, और आयोटा हो गया माइनस वन और नीचे ऊपर है आयोटा, तो कैसा बन जाएगा ये? ऊपर आयोटा है और नीचे है माइनस वन, कुल मिलाकर क्या आएगा ये माइनस का आयोटा, जिसे आप ए प्लस आई बी के रूप में कैसे लिखेंगे? ए प्लस आई बी इसका वास्तविक भाग जीरो है और इसका अधिकल्पित भाग है माइनस आयोटा, तो ये बन जाएगा एक्चुअली जीरो माइनस आयोटा। चलिए अधिकल्पित भाग माइनस एक है, मैं माइनस आयोटा बोल गया था, माइनस एक समझिए उसको। फैक्टोरियल पाँच का मान पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक, जो कि होता है कितना? एक सौ बीस। अगला five P two, five P two का मतलब कितना होता है? फाइव पी टू का मतलब होता है factorial five upon factorial three, क्योंकि फैक्टोरियल एन पी आर का फॉर्मूला लगेगा। एन पी आर का फॉर्मूला मैं एक बार बच्चों को बता दूं, factorial n upon factorial n minus r हुआ करता है। तो five P two that is equals to factorial five upon factorial five minus two, जो कि फैक्टोरियल थ्री बनेगा, और सॉल्व करने पर ये बन जाएगा फाइव इंटू फोर, क्योंकि थ्री फैक्टोरियल से थ्री फैक्टोरियल कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा ट्वेंटी। अगला, रोज शब्द से बनने वाले अक्षरों के क्रम, तो भाई चार अक्षर हैं और चार अक्षरों को चार जगह व्यवस्थित करना है, तो फोर पी फोर आंसर कितना होगा इसका? Twenty four. Four into three into two into one, तो चार तिया बारह दूनी चौबीस, क्योंकि फोर पी फोर को हम फैक्टोरियल फोर भी लिखते हैं, तो आंसर होगा इसका चौबीस। चलिए पांचवा देखते हैं। पांचवा प्रश्न आ चुका है, यदि फाई ए का क्या है? उपसमुच्चय है, जहां फाई एक रिक्त समुच्चय और ए, ए कोई परिमित समुच्चय है। हाँ बिल्कुल सही बात है भाई, क्योंकि हर समुच्चय का एक उपसमुच्चय फाई हुआ करता है, तो क्या ये सत्य है? ये बिल्कुल सत्य है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि फाई हर समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। अगला, A cross A cross A, A B C, जहां पे ए बी सी जो है ए को बिलोंग करते हैं, ए बी सी को एक क्रमित त्रिक कहा जाता है, बिल्कुल सत्य बात है, इसे क्रमित त्रिक, इंग्लिश में इसको ऑर्डर्ड ट्रेड भी बोलते हैं। ओके नेक्स्ट, एक पूर्ण परिक्रमण बराबर टू पाई रेडियन, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 360 डिग्री को ही टू पाई रेडियन बोलते हैं। अगला, आयोटा बराबर माइनस वन, ये भी पूर्णतः सत्य है, अंडर रूट में है। Okay, two x plus three y less than four एक रैखिक असमिका है, बिल्कुल सत्य बात है, ये रैखिक असमिका ही है क्योंकि एक्स की पावर भी एक है और वाई की पावर भी एक है।
किसी असामिका के दोनों पक्षों को समान धनात्मक संख्या से गुणा या भाग किया जा सकता है, बेशक कर सकते हैं, परंतु दोनों पक्षों को समान ऋणात्मक संख्या से गुणा या भाग करने पर असामिका के चिन्ह तदनुसार बदल जाते हैं। कह रहा है कि असामिका के चिन्ह जो होते हैं वह बदल जाते हैं। तो बिल्कुल सत्य बात है कि अगर आप ऋणात्मक संख्या से गुणा कर रहे हैं या भाग कर रहे हैं तो असामिका के चिन्ह बदल जाएंगे, और यदि आप जो, धनात्मक संख्या लेते हैं तो कोई फर्क नहीं आएगा। चलिए, तो ये हो गए आपके पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो हो गए क्लास एलेवेंथ का part 1 सोल्यूशन यहाँ पर मैं फिनिश करता हूँ, और पार्ट 2 सोल्यूशन में मैं आपको डिटेल्ड क्वेश्चंस जो बड़े वाले क्वेश्चंस हैं वो करवाऊंगा। हमें कमेंट लिख करके बताइए कि आपको हमारा सोल्यूशन कैसा लगा। हमसे जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।